नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विजय कुमार, आप देख रहे हैं Comics Pitara यूट्यूब चैनल को। तो चलिए दोस्तों, राधा कॉमिक्स की इस शानदार स्टोरी को शुरू करते हैं जिसका नाम है मिस्टर एक्स का धावा। तो चलिए बिना किसी देरी के इस शानदार कॉमिक्स को शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू होने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि आप हमारे बैकअप चैनल जिसका नाम Hindi story Pitara YouTube channel है उसको ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपने देखा था कि हमारे Comics Pitara वाले यूट्यूब चैनल पे कॉपीराइट स्ट्राइक आ गया था क्योंकि मैंने नई कॉमिक्स अपलोड की थी। तो आप प्लीज़ हमारे दूसरे बैकअप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लें ताकि अगर ये चैनल डिलीट हो जाए तो आप हमारे साथ बने रहेंगे। और दूसरा जो चैनल है उस पर मैं कुछ नई चीज़ें करने वाला हूँ जो कि स्टोरी से रिलेटेड है, तो आप उस दूसरे चैनल जिसका नाम Hindi story Pitara YouTube channel है उसको ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए इसकी शानदार स्टोरी को शुरू करते हैं। तो आप देख सकते हैं इसका कवर पृष्ठ जो कि कुछ इस तरह का है। ओके, मिस्टर एक्स का धावा। मिस्टर एक्स एक कंप्यूटर मानव है। ब्रह्मांड की विनाशकारी शक्तियों से टकराने के लिए उसका निर्माण हुआ। मिस्टर एक्स का दुश्मन डॉक्टर जेड संसार को तीसरे महायुद्ध में झुलसा देना चाहता है, परंतु उसके सामने मिस्टर एक्स चट्टान बनकर खड़ा हो जाता है। अब मिस्टर एक्स एक ऐसे टापू की तलाश में निकल जाता है जो समुद्र के अंदर है और जिसका आकार अंग्रेजी अक्षर जेड की तरह है। मेरा नाम मिस्टर एक्स है और मेरा एक एक पल बेशकीमती है, इसलिए जितनी जल्दी हो सके मुझे जेड टापू खोज लेना चाहिए। बहुत से मासूम बच्चों की ज़िंदगी खतरे में पड़ चुकी है और सबसे बड़ी बात तो ये है कि जेड से सारी दुनिया को खतरा है। मेरा कंप्यूटर मस्तिष्क कहता है कि ये पागल वैज्ञानिक सारी दुनिया को तहस नहस करने के बाद नई दुनिया आबाद करेगा और अपहरण किए गए बच्चे इस नई दुनिया के प्राणी होंगे और ये सब के सब डॉक्टर जेड के गुलाम होंगे। मेरे मस्तिष्क की प्रणाली संकेत देती है कि जेड टापू तीसरे महायुद्ध से सुरक्षित रहने के लिए निर्माणित किया गया है, क्योंकि इस तरह के टापू की जानकारी किसी समुद्री ज्ञाता को नहीं है। इसका मतलब वो प्राकृतिक नहीं है बल्कि उसे बनाया गया है। ओह, समुद्र के ऊपर ये गहरी धुंध कैसी। पिछले दिनों किसी अज्ञात व्यक्ति ने रेडियो पर सूचना दी थी कि हिंद महासागर में बरमुंडा त्रिकोण बनता जा रहा है। कुछ समुद्री वाहनों और दो भटके हुए विमान लापता हो गए थे। तभी ये संदेश प्रकट किया गया था, परंतु संदेश प्रकट करने वाला भी लापता हो गया था। विशेषज्ञों के दल ने रिपोर्ट दी थी कि वो सब तूफान की चपेट में आए थे, तूफान या चक्रपात। ओह, ऐसे ही तूफान ने मुझे उठाकर फेंक दिया था और उस व्यक्ति ने संकेत दिया था कि तूफान उस स्थान से चलते हैं जहां धुंध छाई रहती है, ठीक वैसे ही धुंध जैसी बरमुंडा त्रिकोण पर छाई रहती है। मुझे इस धुंध के अंदर कुछ न कुछ मिलना चाहिए। बड़ी विचित्र है ये धुंध, इसमें बर्फ तक को जमा कर देने वाली ठंडक है। ओह, ये गर्जन कैसा! यहाँ नीचे भयंकर तूफान का मंथन सा हो रहा है, लेकिन नजर कुछ नहीं आता। मुझे नीचे लहरों को छू कर देखना चाहिए। अब मैं लहरों पर आ गया हूँ। इस जगह लहरों का बड़ा जबरदस्त मंथन है। ओह, मैं लहरों के मंथन में फंस गया हूँ। साए साए गर्र। लहरें मुझे किसी विशेष दिशा में खींच कर ले जा रही है। मैं किसी दहा मैं किसी दहाने में पहुंच गया हूँ। लहरों ने मुझे किसी अंधकूप में पटक दिया है और चली गई है। मुझे इस जगह का निरीक्षण करना चाहिए। Mister exe ने कृत्रिम प्रकाश कर डाला। बहुत बड़ा जार है, लेकिन हैरानी की बात है कि मैं यहाँ आया किस तरफ से। ये जार चारों तरफ से बंद है और इसमें पानी भी नहीं है। मुझे जार की दीवारों को ठोक बजा कर देखना चाहिए। अगर यहाँ कोई मैकेनिज्म है और कोई दरवाज़ा है तो मेरे यंत्र से छिप नहीं सकता। इस जगह कोई दरवाज़ा नहीं है। फिर वाह, किसी लिफ्टिंग पोल की तरह प्लेटफॉर्म नीचे गिर गया। अचानक उस जगह रोशनी फैल गई और इस प्लेटफॉर्म के नीचे पानी है, जैसे किसी ठहरे दरिया पर पुल बना दिया गया हो। ये पुल एक गोल रेलिंग नुमा प्लेटफॉर्म पर खत्म हो गया और इस पर बहुत तेज रोशनी है। अचानक Mister exe को एक जोरदार झटका लगा और हवा में कलाबाजी खाता हुआ, ओह, बिजली का सा तेज झटका, और मैं पानी में। तभी एक विशालकाय ऑक्टोपस ने Mister exe पर आक्रमण किया। किसी समुद्री जीव ने मुझे लपेट लिया। यह तो ऑक्टोपस जैसा खौफनाक शैतान है। इसकी आठों भुजाओं ने मुझे जकड़ लिया और इसका इसका खौफनाक जबड़ा। लगभग 20 मिनट के उस भयानक युद्ध के बाद जीत Mister exe की ही हुई। तड़ाक कर। ऐसे दरिंदे को खत्म करने में मुझे आनंद मिलता है। मुझे गोता लगाकर देखना चाहिए। अब Mister exe एक लंबी चौड़ी सुरंग में था। उसमें भरा पानी उसकी कमर तक था। अब मैं देखता हूँ यहाँ क्या है। कुछ क्षणों तक इधर उधर देखने के बाद उस सुरंग में ही एक और बढ़ने लगा। ये रहा वो गोल प्लेटफॉर्म जो अब इस खो में खड़ा है। यहाँ तो बहुत बड़ा मशीनी अड्डा है। कुछ देर चलते रहने के बाद आखिरकार सुरंग खत्म हुई और वो एक समतल मैदान में पहुंच गया। वहां पानी का नामो निशान भी नहीं था। आश्चर्य की बात तो ये थी कि ऊपर नीला आकाश भी दिखाई दे रहा था।
इस जगह से तो तूफान चक्रपात बनाए जाते हैं। नीला आकाश, धुंध और चक्रपात प्राकृतिक नहीं थे, बल्कि डॉक्टर जेड के मस्तिष्क की उपज थे, जिसने वहां एक भयानक समुद्री स्टेशन स्थापित किया हुआ था। अचानक धुंध से भरे बादल समुद्री स्टेशन से बाहर निकल पड़े। धुंध में से एक कंप्यूटर मानव प्रकट हुआ। तुरंत कंप्यूटर मानव धुंध के बादल से ऊपर उठा और इस बार कंप्यूटर मानव हवा में उड़ता हुआ मिस्टर एक्स पर झपटा, लेकिन बिल्कुल सही वक्त पर मिस्टर एक्स कंप्यूटर मानव के लक्ष्य से परे हट गया। फलस्वरूप कंप्यूटर मानव का आधा धड़ जमीन में धंस गया। धड़ाम, उफ! लेकिन अगले ही क्षण कंप्यूटर मानव का जमीन में धंसा धड़ अपने आप बाहर निकला और एक बार फिर उसने मिस्टर एक्स की ओर उड़ान भरी और सीधा एक चट्टान से टकरा गया। इस बार मिस्टर एक्स अपना बचाव करने में सफल हो गया। इस बार उसके सर के कलपुर्जे बिखर गए। तभी ओह, उस दरवाजे से हमलावर आ रहे हैं। मिस्टर एक्स ने हमलावरों पर धावा बोल दिया। ठक तड़ाक ढिसिंग। ये सब जेट के कंप्यूटर मानव हैं। इस पर मेरी मार का असर नहीं पड़ रहा है। अब मैं फौलाद को पिघलाने वाली स्पेशल किरणों वाली गन का प्रयोग करता हूँ। धड़ाक फड़ाक भड़ाक। जेट के इस अड्डे को मैं तहस नहस कर दूंगा। धड़ाम। ओह, अब यह अब ये अड्डा तबाह हो रहा है, मुझे निकल जाना चाहिए। धड़ाम तड़ाक। एक घंटे के तबाही के बाद सब शांत हो गया। अब समुद्र की सतह पर कोई धुंध नहीं है, सब कुछ शांत हो गया है। अब मुझे नीचे के हालात देखने चाहिए। ओह, जेट टापू अब साफ साफ नजर आ रहा है। हो सकता है कि किस किसी काल में ये टापू समुद्र की सतह पर रहा हो, लेकिन नहीं, ये प्राकृतिक नहीं है। शीशे की तरह चमकीली धातु की जमीन है। इस पर म, इस पर इसका मतलब इसे बड़े परिश्रम से बनाकर समुद्र में उतारा गया है और इसकी सुरक्षा के लिए वो प्रबंध किया गया था जिसे मैं तबाह करने तबाह करके आ रहा हूँ। अब मेरा धावा इस अड्डे पर है, पर सबसे पहले मुझे इसके अंदर दाखिल होने का रास्ता तलाश करना होगा। ओह, इसकी धरती में कंपन हो रहा है और इसके तीन टुकड़े हो गए। तीनों टुकड़े समानांतर रेखाओं की तरफ बन गए हैं और हैरानी की बात है कि यह हरकत कर रहा है। कहीं ऐसा तो नहीं जेट का टापू यहाँ से चंपत हो रहा है। लेकिन मैं इन्हें ये अवसर नहीं दूंगा। मेरा ये यंत्र इसके भीतर प्रविष्ट होने का रास्ता तलाश कर लेगा। इसका रास्ता तली में है, इस जगह जहां गोल घेरा बना हुआ है। अब मुझे इस दरवाजे को खोल देना चाहिए। इस रास्ते से अंदर यहाँ पानी है।
मैं किसी तालाब में उभर आया हूँ। अचानक तालाब गायब हो गया और उसकी जगह ठोस फर्श चमकने लगा। मुझे शीघ्र इसे तबाह कर देना चाहिए। वेलकम मिस्टर एक्स, मेरा नाम जोंगा है, डॉक्टर जेड का दायां बाजू। अब और तुम जोंगा के कैदी हो। मैं तुम्हारा कैदी किस तरह हूँ मिस्टर जोंगा, क्योंकि तुम इस जगह से बाहर नहीं निकल सकते। अब मेरे लिए क्या हुक्म है मिस्टर जोंगा? तुम रूम नंबर थ्री में चले जाओ, हम तुम्हारे साथ दोस्ती का सलूक करेंगे। यही है रूम नंबर थ्री। अचानक रूम नंबर थ्री के छत से एक लोहे का शिकंजा बाहर निकला। जब और इससे पहले कि मिस्टर एक्स संभल पाता, शिकंजा उसके शरीर पर कस गया। खड़ाक। ओह, तो ये बात है, इस तरह तुमने मुझे बांध लिया। अब मिस्टर एक्स को रूम नंबर थ्री से हटाकर समुद्र के किनारे ले आए। मिस्टर जोंगा, ये धोखा है, मैं डॉक्टर जेड से मिलना चाहता हूँ। अब तुम इस क्रेन से छूट नहीं सकते, ये तुम्हें पीस डालेंगी, तुम्हारे टुकड़े टुकड़े समुद्र में बहा दिए जाएंगे। जोंगा ने मेरे साथ बड़ा खतरनाक नाटक किया। ओह, मुझे क्रेन द्वारा पानी में उतारा जा रहा है। मिस्टर एक्स को शिकंजे सहित समुद्र में फेंक दिया गया। घर खटाक। मुझे शीघ्र ही इस फौलादी शिकंजे से छुटकारा पाना चाहिए। मिस्टर एक्स फौलाद को पिघलाने वाली स्पेशल किरणों की गन का प्रयोग करता है। अभी उसने शिकंजे से छुटकारा पाया ही था कि एक शार्क मछली भयानक ढंग से उसकी ओर बढ़ी। उसने उससे बचने की चेष्टा की, लेकिन वो शार्क के मुख मुख में जाने से नहीं बच पाया। शार्क मछली ने उसे आसानी से निगल लिया और समुद्र तल में पहुंचकर एक लंबे चौड़े गुफानुमा पत्थरों के सुराख में प्रविष्ट हो गई। तभी मिस्टर एक्स की दृष्टि एक तरफ पड़े कांटेदार फौलादी शिकंजे पर पड़ी। उसने शिकंजे को उठाया और फिर ठक, उस भारी शिकंजे के प्रहार से शार्क मछली बुरी तरह छटपटा उठी। ठक ठक, परंतु शीघ्र ही वो निष्प्राण होकर शांत हो गई, क्योंकि मिस्टर एक्स ने उस शिकंजे से उसका पेट फाड़ दिया था और तुरंत ही वो पेट से बाहर निकल आया। इधर रूम नंबर थ्री में <laughs> बॉस, मैंने उसका काम तमाम कर दिया। ठक, ये मेरी हिप्नो हिप्नाटिक पावर की उंगली है। अब तो मेरा गुलाम है। हाँ, मैं तुम्हारा गुलाम हूँ। तो बता, डॉक्टर जेड कहाँ है? बीच वाली कड़ी में हम उसके दाएं बाएं बाजू हैं। क्या इससे हमला किया जा सकता है? हाँ, तो फिर तुम बाएं बाजू पर हमला कर दो, दूसरी कड़ी तोड़ दो। जो हुक्म मेरे आका। जेड टापू के दाएं विंग पर जोंगा ने स्वचालित रॉकेट के बेड़े को बाएं विंग पर हमला करने के लिए ऑटोमेटिक मेन स्विच को ऑन कर दिया। स्वचालित रॉकेट के बेड़े ने अपने लक्ष्य की ओर उड़ान भरी। सर, जब रडार द्वारा हमले की सूचना बाएं विंग को मिली, तुरंत ही उसने दाएं विंग पर हमला बोल दिया। सर, दोनों तरफ से अत्य, अत्यंत घातक किरणें कोबाल्ट छोड़ी गई। अगले ही पल कड़ाक चटाक धड़ाम। जोंगा, तुम्हें क्या हो गया है? तुमने लेफ्ट विंग पर हमला क्यों किया? मेरे आका का हुक्म है। तुम्हारा आका मैं हूँ, बकवास मत करो, मेरे आका तुम नहीं हो। इधर मिस्टर एक्स बीच वाली कड़ी की तरफ बढ़ रहा था। ये रहा इसका रास्ता और शीघ्र ही मैं डॉक्टर जेड तक पहुंच जाऊंगा। मिस्टर एक्स डॉक्टर जेड के लेबोरेटरी में। और ये, ओह, ये लेबोरेटरी, ये सब बच्चों को जारों में बंद करके रखा गया है। यहाँ सब बच्चों को जारों में बंद करके रखा गया है, शायद इन पर कुछ प्रयोग होने वाला है। मिस्टर एक्स हिप्नोटिक पावर की उंगली का प्रयोग करते हुए, हे, तुम इधर कहाँ घूम रहे हो? तुम मेरे गुलाम हो। हाँ हाँ हाँ। क्या इस लेबोरेटरी के इंचार्ज हो? हाँ, मैं यहाँ का इंचार्ज हूँ। इन बच्चों के साथ क्या होने वाला है? अभी कुछ नहीं हुआ, लेकिन इन्हें एक नई नस्ल में ढाला जाने वाला है। फिर इन्हें दुनिया के विभिन्न शहरों में तबाही मचाने के लिए छोड़ दिया जाता। ठीक है, इन्हें मुक्त कर दो। ये कक्ष एनर्जी कंट्रोल रूम है, मुझे अब इस पर भी काबू पाना है। ढिसुम ठक। अब मैं इस अड्डे के समस्त कंट्रोल स्विच चेक करता हूँ। इधर डॉक्टर जेड का कक्ष। My god, TV circuit, radio, radar सब फेल हो गए। मुझे तुरंत यहाँ से निकल भागना चाहिए। फौरन ट्रांसमिट रिंग में पहुँचना चाहिए। ट्रांसमिट रिंग भी काम नहीं कर रहा है। अब मैं अदृश्य भी नहीं हो सकता। डॉक्टर जेड, इधर देखो, मैं यहाँ खड़ा हूँ। मिस्टर एक्स, तुम, तुम जिंदा हो? जब तक तुम जैसे इंसान पैदा होते रहेंगे मिस्टर एक्स जिंदा रहेगा, लेकिन अब तुम जिंदा नहीं रहोगे। अब मुझे अपनी सुपर सांस भीतर खींचनी चाहिए। हुस, हैं, अब तुम इसे वापस चाहते हो तो लो इसे। हुस, ठन, ऊ। अपने बचे हुए हथियार भी चला डालो। गजब की फुर्ती है इसमें, इससे पहले थका देना चाहिए। हूँ, यह है निपुण, लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा आत्मविश्वासी है और उसी का मैं फ़ायदा उठाऊंगा। और तब बहुत खूब, बहुत खूब, जैसा नाम वैसा काम। अब देखो मेरा काम। अब तुम परलोक सिधार सिधार रहे हो। मुझे बच्चों को लेकर उनके अभिभावकों तक पहुंचाना है। मिस्टर एक्स बच्चों को उनके अभिभावकों तक पहुंचाने के लिए बीच वाली कड़ी लेकर चल पड़ा। दाएं बाजू वाली, दाएं बाएं बाजू वाली कड़ियां एक दूसरे के हमले में नष्ट हो गईं। इसी के साथ ये कहानी यही समाप्त होती है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट ज़रूर कर देना। Thanks for watching my videos.